प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, know your fate.
देखिए, आज के अंक में हम आपको ये बताएंगे कि एक सामान्य व्यक्ति अपने घर में अपनी डेली लाइफ में कैसे पूजा करे जिससे उसे पूजा का शुभ फल मिले, गलती ना हो और पूजा का सरल तरीका क्या होगा। सबसे पहले ये जानते हैं कि अपने घर में जब आप पूजा करते हैं सुबह के समय या संध्या काल में, उसकी तैयारी कैसे करेंगे। प्रातः काल उठने के बाद सबसे पहले अपने पूजा स्थान की साफ सफाई करिए। देवी देवताओं के चित्र, उनकी मूर्तियों को अच्छी तरह से साफ करिए और पूजा स्थान में जो फूल पड़े हैं पुराने और जो अगरबत्ती या धूप बत्ती की राख पड़ी हुई है, इनको हटाइए, लेकिन इनको इधर उधर मत फेंकिएगा। या तो इनको पौधों की क्यारी में डाल दें या जमीन में दबा दें। इसके बाद आप अच्छी तरह से पूजा स्थान की सफाई करिए थरोली। पुरानी चीजें, पुराने फूल, प्रसाद जो भी आपने अर्पित किया था, ये सब वहां से हटा दीजिए। और इसके बाद स्नान करिए, वस्त्र बदलिए। स्नान करके वस्त्र बदल करके पूजा स्थान पर बैठिए पूजा करने के लिए। तो आपको सुबह सुबह उठ करके पूजा स्थान की साफ सफाई करनी है। इसके बाद आपको स्नान करना है और पूजा की शुरुआत करने के लिए पूजा के स्थान पर बैठना है। ऐसा आप सुबह के समय भी कर सकते हैं और अगर आप सुबह पूजा नहीं करते, संध्या पूजा करते हैं, तो पूजा के पहले पूजा स्थान की सफाई कर लीजिएगा। उसके बाद आप अपनी पूजा आरंभ करिएगा। देखिए, पूजा स्थान को आपने साफ सुथरा कर लिया। अब आप पूजा स्थान पर बैठेंगे। अपने आसन पर बैठिए और अपनी पूजा के लिए एक ही आसन रखिए, उसी आसन पर बैठ के पूजा करिए। रोज रोज जगह और आसन मत बदलिए। जिस आसन पर आप पूजा करेंगे वो आसन ऊनी हो या मोटा सूती का आसन हो तो अच्छा होगा। इसके बाद आसन पे बैठने के बाद हाथ में जल लेकर के चारों तरफ छिड़किए, अपने आप को और अपने माहौल को पवित्र करिए।
ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थां गतोपि वा यः स्मरेत पुंडरीकाक्षः स बाह्याभ्यंतरम शुचिः, ये कहा जाता है और जल चारों तरफ छिड़का जाता है। तो अगर आप चाहें तो ये मंत्र बोलें, अन्यथा प्रभु का नाम लेके अपने चारों तरफ जल छिड़क लें। इसके बाद चाहें तो एक दीपक जला लें और सुगंध के लिए धूप बत्ती भी जला सकते हैं। इसके बाद पहले प्रार्थना करिए कि आपकी पूजा सफल हो, आपका पूजा में मन लगे। क्योंकि ये बात आप याद रखिए कि ईश्वर की पूजा भी उनकी इच्छा के बिना कोई नहीं कर सकता। तो अगर आप उनकी पूजा उपासना करते हैं, करना चाहते हैं, तो पहले प्रणाम करके उनसे आशीर्वाद लीजिए कि आपका पूजा में मन लगे, और ये प्रार्थना करिए कि आप पूजा करने जा रहे हैं वो पूजा आपकी सफल हो। बहुत सारे लोगों को ये शिकायत होती है कि पूजा में मन नहीं लगता, मन इधर उधर भटकता रहता है। ऐसे लोग विशेष रूप से पूजा करने के पहले भगवान का ध्यान करें और भगवान से प्रार्थना करें कि उनकी पूजा सफल हो और उनका पूजा में मन लग पाए। तो एक तो पूजा स्थान की सफाई हो गई, आपने दीपक जला लिया, धूप बत्ती जला लिया, सही आसन पर प्रसन्न होकर प्रसन्न मन से आप बैठ गए। अब पूजा की शुरुआत कैसे होगी? सबसे पहले किस देवी देवता की उपासना होगी? सामान्य रूप से सबसे पहले गणेश जी का स्मरण किया जाता है, परंतु अगर आपके गुरु हैं, आपने गुरु दीक्षा ली हुई है, तो पहले अपने गुरु का स्मरण करेंगे। गणेश जी के पहले भी अपने गुरु को याद करेंगे, उनका ध्यान करेंगे पहले नंबर पे। पहले गुरु मंत्र का जप करेंगे और इसके बाद आप बाकी मंत्रों का जप कर सकते हैं या बाकी स्तुतियां पढ़ सकते हैं। तो बेहतर यही है कि पहले आप गुरु मंत्र का जप करिए, और अगर आपके पास गुरु नहीं है तो गणेश जी की पूजा से पूजा की शुरुआत करिएगा, और इसके बाद आगे जो मंत्र आपको पढ़ना है, जो स्तुति आपको करनी है, वो मंत्र पढ़िएगा, स्तुति करिएगा। मंत्र जप के बाद जल का स्पर्श नहीं करेंगे। अगर आप मंत्र का जप कर रहे हैं या अपने गुरु की पूजा आपने की है लंबे समय तक, तो पूजा समाप्त होने के बाद तुरंत पानी का स्पर्श नहीं करेंगे। कम से कम 5 से 10 मिनट का गैप इसमें जरूर दीजिएगा।
और अगर आप आरती करना चाहते हैं तो पूजा के अंत में कोई एक विशेष आरती आप कर सकते हैं। वैसे तो सामान्यतः जो आरती हमारे घर घर में गाई जाती है वो है ओम जय जगदीश हरे। ये वाली आरती सबसे अंत में कर लें। अब ऐसा नहीं कर सकते कि पहले ओम जय जगदीश हरे किया, फिर हनुमान जी की आरती की, फिर देवी की आरती की। आरती का मतलब पूजा संपूर्ण, आपने भगवान की कृपा प्राप्त कर ली। अब उसके बाद आपको मल्टीपल आरतियां नहीं करनी है। आरती सिर्फ एक होगी, जिसकी पूजा मुख्य रूप से करते हैं उसकी आरती करें, या आपके हृदय में जिसके प्रति सबसे ज्यादा भाव है उस भगवान की आरती करना आपके लिए बेहतर होगा। अब आपने ये समझ लिया कि पूजा का आरंभ कैसे होगा, मध्य कैसे होगा, मंत्र कैसे पढ़ेंगे, ध्यान कैसे करेंगे। आप रेगुलर पूजा करते हैं, सुबह शाम करते हैं या शाम को करते हैं, कुछ बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। देखिए, पूजा उपासना अगर दोनों समय आप करें, सुबह भी करें और शाम को भी करें तो ज्यादा बेहतर होगा। शाम को कोरम पूरा मत करिए कि आपने दीपक जलाया, घंटी बजाई और चल दिए। पूजा उपासना का मतलब थोड़ा फोकस होके मन को शांत करके एक टाइम ही पूजा करिए, लेकिन ठीक से करिए। पूजा उपासना भोजन करने के पहले कर लेंगे तो अच्छा होगा, क्योंकि भोजन शरीर में जाने के बाद ऊर्जा कम होने लगती है और आपको आलस्य आ सकता है कि ये बात छोड़ो, कल पूजा करेंगे। तो पूजा उपासना भोजन के पहले करें तो ज्यादा बेहतर होगा। और पूजा और मंत्र को गोपनीय रखें। भजन और भोजन जितना गोपनीय हो उसकी सिद्धि उतनी ही ज्यादा होती है। आप कौन सी पूजा करते हैं, क्या पूजा करते हैं, कौन से मंत्र का जप करते हैं, अपने गुरु या अपने मार्गदर्शक के अलावा बाकी चीजों के साथ, बाकी लोगों के साथ शेयर मत करिएगा। अपने पूजा और अपने मंत्र को गोपनीय रखें और साथ ही साथ पूजा में जितने रेगुलर रहेंगे उतना ही ज्यादा बेहतर होगा। अब देखिए, पूजा स्थान पे आप मूर्तियां तो देवी देवता की रखते ही होंगे, क्योंकि उन्हीं की आपको उपासना करनी है। जिसके प्रति ज्यादा श्रद्धा होती होगी उसकी मूर्ति या उसका चित्र बीच में रखते होंगे, शिव जी का, राम जी का, हनुमान जी का, देवी का, ठीक है ना।
अब देखिए, अगर आप मूर्ति रखते हैं तो कोशिश करें कि 6 इंच से ज्यादा बड़ा ना हो। मूर्ति आप रख सकते हैं, 6 इंच से ज्यादा बड़ी ना हो। चित्र आप कितना भी बड़ा लगा सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो मूर्ति है वो 6 इंच से ज्यादा बड़ी नहीं होगी। और चित्र आप कितना भी बड़ा किसी भी देवी देवता का लगा सकते हैं और उसकी पूजा कर सकते हैं। एक बात का आप ये ध्यान रखिए कि अपने पूजा स्थान पे बहुत सारी मूर्तियां ठूंस करके, एक के ऊपर एक मूर्ति ठूंस करके पूजा स्थान को कंजेस्टेड मत करिए। जितना साफ सुथरा, खुला हुआ, नीट एंड क्लीन आपका पूजा स्थान होगा, उतना ही ज्यादा बेहतर होगा।
Astro Tak app पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।